Hello friends, data communication and network के लेक्चर नंबर 17 में आपका स्वागत है। आज के डिस्कशन में हम लोग अभी डिस्कशन कर रहे हैं डेटा लिंक लेयर पर। तो डेटा लिंक लेयर के क्या इंपॉर्टेंट फंक्शनलिटी हैं उस पर डिस्कशन हम लोगों ने पिछले क्लास में किया था। और इसमें सबसे ज़रूरी है एरर कंट्रोल। देखिए, फिजिकल लेयर पर जो भी काम होता है, हम सीधे एक पॉइंट से चल के किसी दूसरे पॉइंट पर आते हैं और हम जानते हैं कि बीच बीच में बहुत सारे नोड भी मिलेंगे, बहुत सारे डिवाइस होंगे जो नोड की तरह काम करते रहेंगे। आज जब हम यहाँ से डेटा भेजेंगे ए से बी तक, तो data layer data link layer की जिम्मेदारी ए से बी तक के डेटा की तो है नहीं, वो तो यहाँ से यहाँ के डेटा की बात करते हैं, फिर यहाँ से यहाँ की बात होती है, फिर यहाँ से यहाँ की बात होती है। तो पहले यहाँ की बात अभी हम नहीं करेंगे, हम ये देखेंगे कि जब किसी ए और बी के बीच डेटा का कम्युनिकेशन होगा तो फिजिकली तो आप कनेक्ट कर दिया आपने, लेकिन फिजिकल कनेक्शन और फिजिकल लेयर पर किसी तरह के एरर को टेस्ट करने, उसको ठीक-ठाक करने की कोई प्रोविज़न नहीं है। आप सीधे वायर अगर जोड़ देते हैं और सिग्नल को भेजते हैं तो रास्ते में कोई लॉस होगा तो फिजिकल वायर की कोई जिम्मेदारी तो है नहीं, उसको जिम्मेदार हम ठहरा भी नहीं सकते। हम मान लेते हैं कोई वायर यहाँ से चल रहा है, इसको हम ऐसा करते थोड़ा एक्सटेंड करके यहाँ से यहाँ की बात करते हैं। मान लेते हैं हमारा यहाँ से यहाँ डायरेक्ट लिंकेज है, तो स्वाभाविक है कि ए से बी पर डेटा लिंक लेयर सीधे डेटा ट्रांसफ़र कर रहा है। लेकिन क्या होगा जब किसी खास एरिया में कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंस के संपर्क में आ जाए, इलेक्ट्रोस्टैटिक या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के प्रभाव में हमारा फिजिकल केबल आ जाए, हमारा मीडियम आ जाए, तो इसका कुछ प्रभाव इस डेटा पर आ सकता है। अब हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि वन जीरो वन जीरो ये हमारा डेटा है। अब इस डेटा को ए से बी के पास भेजे और वहाँ पे डेटा हमको मिले one zero zero zero, single bit का एरर हो गया। तो बी के पास पहुँचते ही बी को फिजिकल लेयर पर, बी के फिजिकल लेयर से डेटा अटैच्ड है, तो फिजिकल लेयर को प, क्या पता कि कौन सा डेटा आपने भेजा है, आपने इसको भेजा है या इसको भेजा है, ये तो बड़ा मुश्किल है डिटेक्ट करना। तो ऐसी स्थिति में हम कुछ न कुछ तरीका ढूंढेंगे और वो तरीका डेटा लिंक लेयर प्रोवाइड करता है कि ठीक है डेटा तो मूव करेगा, लेकिन सबसे पहले जो यहाँ पर टेस्टिंग का इंतजाम इन्होंने किया है उसको हम बोल रहे हैं parity bit checking. Parity bit checking architecture में आप लोग पढ़ चुके हैं, फिर भी इसको रिवाइज कर देना ज़रूरी है ताकि आप आसानी से समझ सकें। पायरिटी बिट करता क्या है, तो मान लेते हैं यहाँ पर हम पैरेलल डेटा कम्युनिकेशन लिंक की बात करें। हो सकता है हमारे पास फोर लाइन में फोर डेटा मूव कर रहा हो। अब इस डेटा को जब हम यहाँ से भेजेंगे तो अभी हमने कोई सिक्योरिटी का प्रोविज़न तो लगा नहीं रखा है। डेटा यहाँ से चला वहाँ पहुँच गया, रास्ते में कोई भी लॉस हो हमें नहीं पता, इसके फिजिकल लेयर के पास आया, फिजिकल लेयर ने रिसीव कर लिया। अब अगर यहाँ से चला हुआ डेटा एक्यूरेट नहीं पहुँचे तो बी का इसमें कोई रोल नहीं है। तरीका यह है कि बी को पता तो चले पहले कि डेटा में कुछ एरर है। तो सबसे पहला तरीका हमने अपनाया कि इस लेवल पर एक हम सर्किट बनाएंगे। ये हमारा सर्किट है Parity generator, और यहाँ पे हम रखेंगे पायरिटी Checker. अब देखिए यहाँ से जो भी डेटा चलेगा Parity generator एक एक्स्ट्रा बीट जनरेट करेगा। This is known as parity bit. और ये पायरिटी बीट डेटा के साथ मूव करेगा। यहाँ पर हमारे पास Checker है और ये Checker एक निश्चित सिग्नल जनरेट करेगा जो इस पोर्ट को इनेबल या डिसेबल करेगा। अब हम क्या कर रहे हैं, डेटा ए से बी के पास जब भी हम भेज रहे हैं तो डेटा के साथ एक पायरिटी बिट भी भेज रहे हैं। ये पायरिटी बिट सिक्योरिटी को इंश्योर करेगा। अगर डेटा का कोई भी लॉस हो, अगर सिंगल बिट लॉस हो, तो हमारा Parity Checker डिटेक्ट कर देगा कि ये जो डेटा है वो प्रॉपर नहीं आ रहा है, जो डेटा यहाँ से चला है उसमें कहीं ना कहीं रास्ते में कोई गड़बड़ी हुई है। तो ये तो वो बहुत अच्छी बात है, हम आसानी से डिटेक्ट कर पा रहे हैं कि भाई इस डेटा में कुछ एरर है। और एक बार अगर हमें पता चल जाए फर्स्ट पोर्ट पर ही एक नोड से दूसरे नोड पर जो ही हम पहुँचे वहीं पे अगर हम टेस्ट कर लें कि हमारे डेटा में कुछ एरर है तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। इमीडिएट हम इसको यहाँ पर ब्रेक कर देंगे कि भाई नहीं, ये डेटा आगे नहीं बढ़ सकता क्योंकि डेटा में कुछ एरर है। अब डेटा में क्या एरर है ये जिम्मेदारी इस Parity generator Checker की नहीं है। वो ये नहीं बता सकता कि फिफ्थ बिट में कोई एरर है, थर्ड बिट में है, फर्स्ट बिट में ही एरर है, ये नहीं बता सकता। तो ऐसी स्थिति में हमने क्या किया, हम इसको रोक देंगे और फिर से इसको एक एक्नॉलेजमेंट देंगे इस पोर्ट को कि भाई जो डेटा आपने भेजा है वो डेटा प्रॉपर नहीं है, आप ऐसा कीजिए दोबारा से डेटा भेजिए। और जब तक अप्रोप्रिएट Parity Checker से पास नहीं होता तब तक डेटा को हम आगे बढ़ाएंगे नहीं, क्योंकि यहीं पे डिटेक्ट हो गया कि इसमें कुछ गड़बड़ी है। और जब तक प्रॉपर डेटा ए से बी तक नहीं पहुंचेगा, अगर सर्किट में कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो उसको हम यहाँ से आगे नहीं बढ़ने देंगे। एक सिक्योरिटी का प्रोविज़न तो हमने कर लिया, और इस सिक्योरिटी के प्रोविज़न के लिए देखिए बहुत आसान है, सर्किट में कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। आप चाहें तो आसानी से इस सर्किट को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो इसको ज़रा मिटा करके हम देखें कि पैरिटी बिट में आखिर हमने ऐसा क्या किया कि हम आसानी से इस काम को कर पा रहे हैं। हमारे पास डेटा है 1011, सपोज मानिए ये हमारा डेटा है। इस डेटा को हम लेके चले तो हमने क्या किया, एक एक्सक्लूसिव गेट एक्स्ट्रा लगाया है और यहाँ पर बेसिकली हमने एक छोटा सा प्रोविज़न कर दिया कि इस डेटा इनपुट के डेटा के हर इनपुट को इस एक्सक्लूसिव गेट में भी दिया। मतलब ये जो डेटा हमारा ट्रेवल कर रहा है D three, D two, D one और डी जीरो, यहाँ भी हमने दे दिया D zero, D one, D two and D three. जो डेटा आगे बढ़ रहा था उसको एक्सक्लूसिव गेट में भी हमने इनपुट लाइन पर ही जोड़ दिया और यहाँ से जो जनरेट होगा वही है हमारा जनरेटर। पारिटी बिट से यहाँ से चला। आगे हमने क्या किया, फिर से इस डेटा को जनरेटर एक एक्स्ट्रा एक्सक्लूसिव गेट यहाँ भी लगाया और फिर वही काम हमने किया। हमने क्या किया, D zero, D one, D two, D three यहाँ भी जोड़ा और साथ में पैरिटी बिट भी जोड़ ऐड कर दिया। अब यहाँ से आउटपुट जो निकलेगा उस आउटपुट को हम यहाँ पर इसमें इस गेट को हम लैच के थ्रू पास कराएंगे। एक ऐसे लैच के थ्रू पास करा रहे हैं जिसको हम इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। डिजिटल सर्किट में अभी नहीं जाएंगे, अभी लॉजिक पहले आप समझ लें, इनेबल डिसेबल कैसे होता है, लैच कैसे बनाते हैं, उस पर डिस्कशन हम लोग डिजिटल लॉजिक सर्किट में किए हैं। आप उसको मेरे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के इसमें देख सकते हैं। ऐसे आर्किटेक्चर में हमने बताया भी है आपको, तो आप हमको लगता है कि आसानी से समझ पाएंगे। अब देखिए होता क्या है। आप सोचिए कि हमने डेटा दिया one zero one one, parity bit क्या होगा? एक्सक्लूसिव ऑर गेट का सिंपल प्रिंसिपल है कि when the input number of line is odd it provide output one. ये अगर odd number of input line है तो यहाँ पर इनपुट लाइन में तीन वन है, इसका मतलब ये वन होगा। अब हमारे पास यहाँ जो आया, यहाँ पर जो इनपुट आएगा वो क्या होगा? वन जीरो वन वन और वन वन, ये पैरिटी बिट का है। लेकिन ये पैरिटी बिट इंश्योर करता है कि यहाँ पर आने वाला हर data always in even form, ये ऑड नहीं हो सकता, क्योंकि यदि ऑड है तो ये वन जनरेट करेगा। और यदि मान लेते हैं यहाँ पर डेटा होता वन जीरो जीरो वन, तो पैरिटी बिट क्या जनरेट करता? एक्सक्लूसिव ऑर गेट में अगर दो इनपुट हो हाई तो आउटपुट निश्चित रूप से जीरो होगा। आप टोटल इंक्लूड करके देखिए कि ये इवन यहाँ भी है, इवन यहाँ भी है, तो हमारा डेटा चाहे ऑड हो या इवन हो, पैरिटी बिट ये इंश्योर करता है कि हमारा यहाँ पर पहुंचने वाला data always in even form. और ये जब इवन होगा तो निश्चित रूप से यहाँ क्या जनरेट होगा? जीरो। डेटा तो यहाँ पर पहुंचा है, साथ में यहाँ आया है, उसकी कॉपी हम यहाँ दे रहे हैं, ये ध्यान में रखिए, यहाँ से होके डेटा नहीं गुजर रहा है, डेटा तो अपना जा रहा है। लेकिन यहाँ जो गेट था वो यहाँ पर हम ऐसा व्यवस्था किए हैं कि जो ही इसको हम जीरो देंगे ये इनेबल हो जाएगा और हमारा डेटा यहाँ से आगे बढ़ेगा, आगे चला जाएगा। ए से बी तक गया, बी के बाद फिर आगे बढ़ेगा। लेकिन यदि किसी कारण से कोई भी डेटा बिट लॉस हो, मान लेते हैं यहाँ डेटा बिट हो गया वन से जीरो, रास्ते में यहाँ हमने ऐसा नहीं भेजा था, हमने तो भेजा था 1011, लेकिन रास्ते में अगर डेटा लॉस होता है, एक बिट जीरो हो जाए, तो यहाँ पर पहुँचने वाला डेटा क्या हो गया, इवन के बदले ऑड हो गया। टोटल आप काउंट करके देख लें, अगर ऑड हो गया तो यहाँ पर जनरेट होगा वन, ऑटोमेटिक वन हो जाएगा, और वन जो ही होगा, ये जीरो में इनेबल होते थे, लेकिन इनको लॉजिक वन आप दे रहे हैं, ये ब्लॉक कर देगा, गेट आगे खुलेगा ही नहीं, डेटा हमारा आगे नहीं बढ़ सकता। हर पॉइंट पर अगर इस एक्स्ट्रा सर्किट को हम लगा दें तो ये तो इंश्योर हो गया कि डेटा आगे जब भी बढ़ेगा, जब प्रॉपर जाएगा तभी रास्ते में कोई गड़बड़ी हो गई तो डेटा को हम रोक लेंगे। हम डिटेक्ट कर पाने में सक्षम है कि डेटा में एरर आ गया है रास्ते में, कारण क्या है हमें नहीं पता, लेकिन अगर डेटा यहाँ हमको डिटेक्ट हो गया तो ये भी काफ़ी, अब हम इसको भेज सकते हैं। तो ये काम करेगा हमारा डेटा लिंक लेयर, जिसे Parity generator और Checker का कॉन्सेप्ट है। बात समझ में आ गई। अब थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ है। प्रॉब्लम क्या है कि अगर हमारा डेटा 1011 था, हमने एक बिट लॉस किया तब तो हम डिटेक्ट कर पाए। अगर हमारा दो बिट लॉस हो जाए तो क्या होगा? अगर दो बिट में एरर एक साथ आ जाए और दो बिट में एरर भी सेम फॉर्म में, दोनों ऑड नंबर या इवन नंबर में चेंज हो, अगर दो बिट में चेंज हो तो अब यहाँ पर क्या होना चाहिए, सिंगल है वन आएगा और वन वन आके इवन आया, इवन में ये पास कर देगा उसको। तो दो वन को एक साथ अगर एलिमिनेट हमने कर दिया, चेंज हो गया, टू बिट में मॉडिफिकेशन हो, फोर बिट में मॉडिफिकेशन हो एक साथ, तो ये हमारा टेक्नोलॉजी फेल हो जाता है। तो सिंगल बिट पायरिटी में हम ज़्यादा से ज़्यादा सिंगल बिट एरर को डिटेक्ट कर सकते हैं, या ऑड नंबर ऑफ बिट में अगर चेंजिंग हो वन में, थ्री में, फाइव में, तब हम डिटेक्ट कर पाएंगे। तो इवन में अगर बदलाव हो जाए तो हमारे लिए संभव नहीं है डिटेक्ट कर पाना, और उस डेटा को हम आगे बढ़ा देते हैं। ये इनका लिमिटेशन है। तो ऐसी स्थिति में हमने अपनी टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव किया। अब हम क्या किए, इस सिंगल बिट पायरिटी का जो कॉन्सेप्ट था इसको और एक्सप्लोर किया हमने। एक्सप्लोर कैसे किया जरा सा देख लिया जाए।
अब इसके बाद हमने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया। अब ज़रा हम विचार करें, मान लेते हैं हमारे पास फोर बिट डेटा है, तो फोर बिट डेटा क्या होगा, जीरो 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 या थ्री बिट ही ले लें। थ्री बिट का अगर डेटा हो डी जीरो, डी वन और डी टू, तो इसका रेंज कहाँ से कहाँ तक मूव करेगा, zero zero zero, zero zero one, zero one zero, zero one one, one zero zero, one zero one, one one zero and one one one. अब देखिए सिंगल बिट की बात हम कर रहे थे पहले, तो सिंगल बिट पायरिटी में हम ऑड नंबर ऑफ एरर अगर जनरेट होता है तो पता कर लेते हैं, लेकिन हमें उससे काम नहीं चलेगा, हमको मल्टी बिट एरर डिटेक्शन के विषय में सोचना होगा। हमने क्या किया कि अब हमने व्यवस्था ऐसा बनाया कि हम टेस्ट करेंगे कि भाई अगर इन तीन हम पायरिटी बना दें, पी जीरो, पी वन और पी टू, तो ऐसी स्थिति में हम इस, इस पोजीशन के एरर को डिटेक्ट कर पाएंगे। पायरिटी जीरो अगर हमने ऐसा बनाया, पायरिटी पी वन हमने इस, इस बिट को ध्यान में रख के बनाए, तो इसका मतलब फोर बिट का हमने बना लिया, और पी थ्री की अगर पी टू की बात हो तो यहाँ से हम चार बिट को डिटेक्ट कर लेंगे। ये बात समझ में आ रही है? दिक्कत है? कोई बात नहीं, हम आसानी से समझ में आ जाएगी। अब हमने क्या व्यवस्था किया कि हम तीन बिट पायरिटी अगर ले लें तो अगर डेटा का रेंज हो फोर, मतलब फोर और प्लस थ्री बिट पायरिटी, तो सेवन बिट के डेटा को हम आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। जीरो जीरो को हम अभी इग्नोर करते हैं, उसमें पायरिटी की तो बात ही नहीं है। तो हम आसानी से सेवन बिट डेटा को आसानी से डिटेक्ट कर सकते हैं। अब उसको कैसे डिटेक्ट करेंगे जरा सा देख लीजिए। हमने क्या किया कि पायरिटी पी जीरो जनरेट जो किया वो पी जीरो किसको किसको वन करेगा, वन थ्री फाइव और सेवन बिट को डिटेक्ट कर सकता है, उनकी पैरिटी हम जनरेट करके रखेंगे। अगर पी वन की हम बात करें तो ये टू थ्री सिक्स सेवन को डिटेक्ट करेगा और P two four five six और सेवन, ये इस पोजीशन के आधार पर अभी हमने कुछ भी इसमें चेंज नहीं किया है। इस तरह से अगर हम पारिटी बना लें और इनके पोजीशन को अगर हम फिक्स कर लें तो मल्टीबिट हम पारिटी चेक कर सकते हैं। और इस मल्टीबिट पारिटी टेस्टिंग में हमारे पास एक बेनिफिट और आ जाएगा, हम पारिटी को डिटेक्ट भी कर सकते हैं, उसको करेक्ट भी कर सकते हैं। तो इस टेक्निक को हम बोलते हैं हैमिंग कोड। अब ये ध्यान में रखेंगे कि हैमिंग कोड की टेस्टिंग डेटा लिंक लेयर पर नहीं की जाती है, यहाँ पर सीआरसी की टेस्टिंग होती है, तो उस पर अगले वीडियो लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन चूँकि पैरिटी की बात हो रही है इसलिए आपको समझने में सुविधा हो, इसलिए हमने इसको बनाया है। अब ज़रा गौर से देखिए कि अगर हम इस तरह का करें तो हम चार बीट डेटा को डिटेक्ट कर पाएंगे। हमारा ये जो डेटा है, डेटा है हमारा वन जीरो वन वन। अब इस पायरिटी बिट को रखा कहाँ जाए, तो हमने क्या किया, इसको रखने का सिंपल सा तरीका रखा, two to power zero, two to power one, two to power two. ये पोजीशन हमने फिक्स किया। हमने बोला कि देखिए सबसे पहले हम डेटा को यहाँ रखेंगे, तो यहाँ पर power zero means one, power one means two, नीचे हम लिखते हैं ज़्यादा बेटर होगा, three, power two means four, five, six, seven. अब जरा इसको गौर से देखिए, इसमें टू के पावर के पोजीशन पर हमने बाइनरी पैरिटी बिट को रखा। अब पैरिटी बिट हम कब रखेंगे, पहले डेटा को रखेंगे। डेटा हमारा क्या है, वन जीरो वन वन, ये पोजीशन है हमारा डेटा का थ्री, फाइव, सिक्स और सेवन। अब फोर बिट डेटा को हमने एक फिक्स जगह पर रखा और डेटा हमारा ये है। हमने पायरिटी बिट का पोजीशन भी फिक्स कर दिया। और ये पायरिटी बिट जनरेट किस आधार पर होगा, उसके लिए यहाँ पर पायरिटी।